हेलो दोस्तों, आप सभी का All About Socius में स्वागत है। और ये एक डिमांडिंग वीडियो है। आप लोगों का डिमांड था कि मैम जो भी Narivad से संबंधित तो जो विचारक हैं उन पे वीडियो बना दीजिए, जैसे कि शर्मिला रेगे हुई, वीणा अग्रवाल हैं, Neera Desai हैं और भी अन्य विचारक हैं, वंदना शिवा हैं। तो इस प्रकार से हम लोग आज Neera Desai के बारे में चर्चा करने वाले हैं। ये जो हैं बहुत ही महत्वपूर्ण विचारक हैं। और मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर हम लोग सिलेबस की दृष्टि से देखें तो ये ऐसा नहीं कह सकते हैं कि जैसे पीजीटी है, पीजीटी के लिए इम्पोर्टेंट नहीं है, या फिर Neera Desai का तो हमारे सिलेबस में नाम ही नहीं है तो हमें नहीं पढ़ने की ज़रूरत है। मैं बार-बार बोलती हूँ कि जो भी टॉपिक्स हैं समाजशास्त्र से संबंधित, तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली कहीं ना कहीं ये कनेक्टेड होते हैं। मान लेते हैं जैसे कि अगर पीजीटी में Neera Desai का नाम नहीं है, लेकिन ग्रामीण समाजशास्त्र का नाम जरूर होता है। तो ग्रामीण समाजशास्त्र पे किसने काम किया है या फिर महिलाओं पे किसने काम किया है, तो एक जब ये टॉपिक आ जाता है तो ये विचारक अपने आप हमें पढ़ने पड़ते हैं। तो इसलिए हम ये नहीं कह सकते हैं कि Neera Desai हमारे सिलेबस में नहीं है। Neera Desai अगर महिलाओं की बात करें या फिर ग्रामीण समाजशास्त्र की बात करें तो Neera Desai का नाम प्रमुख हो जाता है। अब चलिए हम लोग Neera Desai का जीवन परिचय देख लेते हैं। मैं आप लोगों को इससे पहले बता दूं कि Neera Desai के बारे में मैंने जितना भी सोर्सेस खंगाले उसको विकिपीडिया पे जितना मुझे मिला, मुझे ऐसा लगा कि इतना सफिशिएंट है किसी भी एग्ज़ाम में, इससे ज़्यादा कहीं इस विचारक से संबंधित नहीं पूछा जा सकता है। फिर भी मैं अन्य और भी सोर्सेज से मैंने देखा कि आखिर में Neera Desai के बारे में कुछ और भी महत्वपूर्ण जानकारियाँ मिल सकती हैं तो मिले, लेकिन मोस्टली जो है वो मैंने विकिपीडिया से यहाँ पे सोर्सेज लिए हैं। Neera Desai की यदि बात करें तो इनका जो टाइम लाइन है, जीवन काल है, 1925 से लेके और 2009 तक का है। भारत में महिला अध्ययन के नेताओं में से एक थी और वह एक प्रोफेसर, शोधकर्ता, शिक्षाविद, राजनीतिक कार्यकर्ता और सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में उनके योगदान के लिए जानी जाती थीं। उन्होंने 1974 में महिला अध्ययन के लिए अपनी तरह के पहले अनुसंधान केंद्र और ग्रामीण विकास केंद्र की स्थापना की थी। ये कौन से थे आगे हम लोग डिस्कस करेंगे।
अब अगर इनके प्रारंभिक जीवन की बात करें कि इनका आ, कैसे लाइफ बीता है, इनके जीवन में क्या-क्या घटनाएं घटी हैं, तो Neera Desai का जन्म 1925 में एक गुजराती परिवार में हुआ था। तो सबसे पहली बात ये निकल के आती है कि ये एक गुजराती फैमिली से बिलोंग करती हैं जो भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में शामिल थे। अर्थात इनका जो परिवार था वो भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में शामिल था। 1925 का आप लोग टाइमलाइन देख सकते हैं। हमारा देश 1947 में आज़ाद हुआ है। तो जब तक देश आज़ाद हुआ था तब तक Neera Desai के भी काफ़ी योगदान रहे हैं भारत की स्वतंत्रता में। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि जो परिवार था इनका वो भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में शामिल था और उनका समर्थन करते थे। नीरा ने अपनी प्राथमिक शिक्षा थियोसोफिस्ट विचारधारा पर आधार स्थापित एक सह शिक्षा संस्थान फेलोशिप स्कूल में की। उन्होंने 1942 में एल्फिंस्टन कॉलेज में प्रवेश लिया, लेकिन महात्मा गांधी के द्वारा भारत छोड़ो प्रस्ताव के शुरुआत के बाद स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लेने के लिए जल्द ही औपचारिक शिक्षा इन्होंने छोड़ दी थी। तो आप लोग यहाँ पे जो भी इनके साथ घटनाएं घटी हैं या जिस तरीके से इनका विचार रहा है, आप लोग देख सकते हैं कि ये एक देशभक्ति से काफ़ी परिपूर्ण थी, इस विचारधारा का काफ़ी समर्थन करती थी। नीरा ने 1947 में एक साथी समाजशास्त्री, जिनका नाम आप लोगों को बहुत अच्छे से पता है, अक्षय रमणलाल देसाई से शादी की। तो ये a r desai की ये a r desai की पत्नी हैं। अंततः अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद देसाई ने भारतीय स्वतंत्रता के तुरंत बाद अपने स्नातकोत्तर की पढ़ाई पूरी की। उनकी एमए थीसिस आधुनिक भारत में महिलाओं पर केंद्रित थी। तो ये इनकी थीसिस आखिर में किस पे आ, केंद्रित था, तो ये आप लोग देख सकते हैं कि आधुनिक भारत में महिलाएं। आ, ये जो है आखिर में ये आधुनिक भारत में महिलाओं की क्या भूमिका रही है, तो ये भक्ति आंदोलन में महिलाओं के विश्लेषण पे ये केंद्रित रहा है, जिसे बाद में उन्नीस सौ सत्तावन में प्रकाशित किया गया था। देसाई का निधन 25 जून 2009 को मुंबई में हुआ था। यहाँ पे आप लोग a r desai के बारे में तो जान गए। a r desai आप लोगों को पता है कि एक बहुत ही मा-, माने जाने भारतीय सोशियोलॉजिस्ट हैं और उन्हीं की पत्नी Neera Desai हैं।
यहाँ पे एक नाम और आता है आईपी देसाई। आप लोग बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होइएगा, ये जो नाम आता है चूँकि इनका कनेक्शन जो है इन दोनों विचारकों से है, तो आप लोग बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होइएगा। ए आर देसाई की ये पत्नी रही हैं। आईपी देसाई जो हैं ये इनके जो इन्होंने पीएचडी अपनी कंप्लीट की थी, थीसिस इन्होंने, वो इन्हीं के अंडर में किया था, आईपी देसाई के अंडर में। तो ये दोनों नाम इनसे जुड़ते हैं, लेकिन आप लोग इन दोनों में डिफ्रेंशिएट जरूर रखिएगा। अब हम लोग एक्चुअली यहाँ से हम थोड़ा, मैं हिंदी में आप लोगों को सारी चीज़ें समझा दूँगी, लेकिन चूँकि विकीपीडिया के इतने ज़्यादा सोर्सेज थे और फिर उनको हिंदी में टाइप करना बहुत ज़्यादा मुश्किल काम लगता है, लेकिन मैं हिंदी में अच्छे से आप लोगों को समझा दूँगी। आप लोग चाहिए तो उसको फिर अपने शब्दों में आप लोग लिख लीजिएगा। ये एक नाम जो आता है Neera Desai का नाम लेते हुए S N D T women's university, ये बहुत ज़्यादा बार आप लोगों को Neera Desai से संबंधित जो भी आप लोग पढ़ेंगे, चाहे इनकी जीवनी पढ़िए चाहे इनकी किताबों के बारे में पढ़िए, तो S N D T women's university का नाम ज़रूर आता है। आखिर में S N D T women's university क्या है तो ये देख लेते हैं। इसका फुल फॉर्म है श्रीमती नाथीबाई दामोदर ठाकरसे वोमेन्स यूनिवर्सिटी। ये मुंबई में है। Is a women's university in the city of Mumbai, India. तो ये मुंबई में ये यूनिवर्सिटी है। अब इनकी बात कर लेते हैं प्रोफेशनल टाइमलाइन की, कि आखिर में इनका जो पूरा कैरियर था वो कैसा रहा, क्या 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 इन्होंने अपने लाइफ में प्रोफेशनली किया था, अपने शिक्षा से संबंधित या अपने फील्ड से संबंधित, जैसे कि एक समाजशास्त्री भी रही हैं, तो इससे संबंधित इन्होंने क्या-क्या योगदान दिए थे। Desai's professional work focused on improving gender study, तो जेंडर स्टडी पे इन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया था। Bringing in practical experience into academic life through many policy recommendation, तो इन्होंने जो एकेडमिक लाइफ है, अर्थात जो हमारा किस प्रकार से शिक्षा प्राप्त होता है, तो इसके लिए इन्होंने बहुत सारे पॉलिसी जो भी गवर्नमेंट की पॉलिसीज होती हैं वो भी लाने की इन्होंने रिकमेंडेशन दिया था। Harbouring and propagating and understanding the links of civil society and educational curriculum, तो यहाँ पे ये समझने की कोशिश कर रही थी Neera Desai कि आखिर में जो शिक्षा है उससे जो हमारा एक समाज है या सभ्य समाज है, इन दोनों में क्या लिंक पाया जा रहा है, दोनों में क्या रिलेशन है, इसी को ये समझने की कोशिश कर रही थी कि शिक्षा के द्वारा समाज में क्या परिवर्तन देखने को मिल रहा है।
Listed below is short and by no way complete timeline of some of positions he held during his career. तो इन्होंने अपने कैरियर में क्या-क्या काम किए, कुछ जो ईयर्स हैं बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं, जैसे कि उन्नीस सौ चौवन में इन्होंने एस एन डी टी अर्थात श्रीमती नाथीबाई दामोदर ठाकर से वुमेन्स यूनिवर्सिटी को इन्होंने ज्वाइन किया था। उन्नीस सौ पैंसठ में completed her P H D in sociology, तो इन्होंने समाजशास्त्र से पी एच डी को कंप्लीट किया था और किसके अंडर में, I P Desai के अंडर में। तो ये आप लोग नाम जरूर याद रखिएगा। उन्नीस सौ बहत्तर में appointed as a member of social task force of the committee on the status of womens in India. तो भारत में महिलाओं की क्या स्थिति है इसके लिए एक कमेटी फॉर्म की गई थी, तो इसकी एक मेंबर के रूप में इनको भी अपॉइंट किया गया था। उन्नीस सौ पचहत्तर की यदि बात करें तो founded the research unit for women's studies, तो इन्होंने वोमेन्स स्टडी के लिए, महिलाओं के अध्ययन के लिए इन्होंने एक रिसर्च यूनिट को फाउंड किया था, अर्थात आधारशिला रखी थी। उन्नीस सौ बयासी में was one of the founding members, यहाँ पे Neera Desai आप लोग लिख लीजिएगा, Neera Desai was the founding members of Indian Association for Women's Study. तो यहाँ पे ये जो है आई ए डब्ल्यू एस, ये अपने आप में इसलिए इम्पॉर्टेंट हो जाता है कि कभी-कभी एग्जाम में ऐसा भी पूछा जा सकता है कि आई ए डब्ल्यू एस का फुल फॉर्म क्या है, तो Indian Association for Women's Study, और इसकी एक फाउंडिंग मेंबर भी Neera Desai रही हैं उन्नीस सौ बयासी में। उन्नीस सौ सतासी की यदि बात करें तो become a member of National Commission on Self Employed Women and Women in Informal Sector. यहाँ पे सिर्फ आप लोगों को वर्ड्स नहीं याद करना है, आप लोग जब इसको कनेक्ट करके देखेंगे तो कोई भी एग्ज़ाम रहेगा जिसमें अगर Neera Desai से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं तो आप लोग इजीली अटेम्प्ट कर सकते हैं। जैसे कि ये एक National Commission on Self Employed Women के लिए जो सेल्फ एम्प्लॉयड वुमेन है, अर्थात जो उन्होंने अपनी खुद ही स्वरोजगार खुद खोल लिए हैं, खोज लिए हैं, उसके लिए एक नेशनल कमीशन बनाया गया था। इसकी एक ये मेंबर बनी थी और साथ ही इन्होंने वोमेन इन इनफॉर्मल सेक्टर, इस पे भी इन्होंने काम किया है। तो अगर पूछ दिया जाए कि इनफॉर्मल सेक्टर पे महिलाओं के लिए और किसी का योगदान रहा है तो किसका रहा है, तो इसमें भी Neera Desai का नाम आ जाता है। हालांकि जो सेल्फ एम्प्लॉयड वोमेन थे और वोमेन इन इनफॉर्मल सेक्टर, अर्थात ये कहें कि जो गवर्नमेंट सर्विस से अलग जो महिलाएं थीं, जिन्होंने अपने खुद के स्वरोजगार खोल लिए थे या फिर इनफॉर्मल सेक्टर में काम करती थी, जैसे कि सब्जी बेचना, दूध बेचना या और भी कताई बुनाई जैसे कुछ रोजगार उन्होंने खुद के ढूंढ लिए थे, या फिर दूसरी फैक्ट्रीज में जाके जो कि गवर्नमेंट की नहीं थी, ऐसी प्राइवेट कंपनीज थी, उनमें जाके और लोग काम, महिलाएं काम करती हैं। तो उस पर जो एक नेशनल कमीशन बनाया गया था उसकी ये मेंबर अपॉइंट की गई थी। 1988 में became one of the following member of Sparrow. तो यहाँ पे ये है जो अपने आप में बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, आप लोग ज़रूर लिख लीजिएगा। जस्ट कुछ नहीं, स्पैरो लिखिए आप लोग और Neera Desai लिख दीजिए। इससे आप लोगों का जो क्वेश्चन होगा वो अटेम्प्ट हो जाएगा, क्योंकि स्पैरो से संबंधित कौन रही हैं, तो ये 1988 में देखा जाए तो आ, Neera Desai इसकी एक फाउंडिंग मेंबर रही। आखिर में स्पैरो का फुल फॉर्म क्या होता है ये भी देख लेते हैं। Sound and picture archives for research on women. तो इसे आर्चिव बोलिए, आर्चाइव बोलिए, जो भी आप लोग बोल सकते हैं, सुटेबल आप लोग बोल सकते हैं। Sound and picture archives for research on women, ये स्पैरो का फुल फॉर्म है और इसकी एक फाउंडिंग मेंबर रही है Neera Desai, जो कि 1988 में फॉर्म हुआ था। तो ये इनके, इन्होंने अपनी लाइफ में क्या क्या किए थे उससे संबंधित कुछ फैक्ट्स थे, और ये इतने, यही जो फैक्ट्स हैं इतने ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं कि कहीं से भी Neera Desai से संबंधित जो प्रश्न पूछ दिया जाता है वो इन्हीं से पूछा जाता है। इनके कुछ नोटेबल वर्क्स अर्थात बुक्स की यदि बात कर लें तो आखिर में ये कौन से, हालांकि बुक्स बहुत सारे हैं और मैंने, मुझे जो इम्पोर्टेंट लगा मैंने यहाँ पे मेंशन कर भी दिया है। आप लोग जो कुछ मोस्ट इम्पॉर्टेंट है इसको मैंने फ्रंट पेज पे लिख दिया है, लेकिन इससे Neera Desai से रिलेटेड कुछ और भी बुक्स हैं जिसको मैंने मेंशन किया है, आप लोग चाहे तो उन्हें भी याद कर सकते हैं। Desai has written in both English and Gujarati at the intersection of sociology, history and women studies. तो मेजर इनका फील्ड जो है वो sociology, हिस्ट्री अर्थात इतिहास और वोमेन स्टडी अर्थात महिलाओं का अध्ययन रहा है। इनकी कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स हैं, वोमेन इन मॉडर्न इंडिया। आप लोग देखेंगे तो वोमेन पे इन्होंने बहुत ज़्यादा स्टडी किया है। तो आखिर में ये देख लेते हैं कि कौन कौन सी हैं, जैसे कि वोमेन इन मॉडर्न इंडिया, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन रहेगा, जैसे कि अभी मैं आगे भी बुक्स का नाम बताऊंगी तो आप लोगों को देख के लगेगा। दूसरी बुक है the making of a feminist, ये Indian journal of gender studies दो टू करके दिया गया है, 1995 में प्रकाशित हुई थी।
Traversing through gender spaces insights from women's narratives, ये अपने आप में एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट बुक है। इसमें आप लोगों को की टर्म यही मिलेगा, ट्रावर्सिंग। तो ट्रावर्सिंग थ्रू जेंडर स्पेसेस, जिस ट्रावर्सिंग भी अगर आप लोगों के माइंड में रहा तो Neera Desai का नाम आप लोग याद कर लेंगे। Neera Desai और एस गोगेट करके एक विचारक हैं, इन्होंने दोनों लोगों ने मिलकर लिखा है teaching of sociology through the regional language. तो यहाँ पे Neera Desai का मुझे एक बात और याद आ रहा है कि Neera Desai ने ऐसा कहा था कि हम जो महिलाएं हैं उनके बारे में कैसे जानेंगे, जैसे ग्रामीण जो क्षेत्र हैं उनमें महिलाएं होती हैं तो उनको हम कैसे जानेंगे, उनकी भाषाएं हम नहीं जान पाते हैं। तो इनका ऐसा मानना था कि उनको जानने के लिए, उनकी प्रॉब्लम्स को, उनकी समस्याएं क्या हैं उनको जानने के लिए हमें उनकी ही भाषा में बात करना पड़ेगा। और इससे रिलेटेड इनका एक बहुत ही फेमस कोट है, आप लोग बस ऐसे ही आ, समझ लीजिए, जब ये कोट अगर सामने आएगा तो आप लोग समझ जाएंगे कि ये Neera Desai से संबंधित है। Neera Desai ने कहा था कि आ, मैं अपने शब्दों में बता रही हूँ, ये हूबहू Neera Desai के वर्ड नहीं है, मैं जहाँ तक समझी उनके कोट को मैं समझा रही हूँ। तो Neera Desai ने कहा था कि हमें महिलाएँ जो हैं उनको समझने के लिए उनकी भाषाओं को समझना ज़रूरी है, उन्हीं की भाषाओं में हम समझ के और तब उन्हें हम अपनी जो बातें हैं समझा सकते हैं या उनकी समस्याओं को समझ सकते हैं। लेकिन आज की स्थिति ऐसी है कि हम क्या बोलते हैं, अगर मान लेते हैं महिलाओं के लिए ही, ग्रामीण महिलाओं के लिए या जो अपेक्षित वर्ग की महिलाएं हैं उनके लिए अगर हमें कोई बात कहनी है तो हम जो कहते हैं वो हमें ही नहीं पता होता है कि हम क्या कह रहे हैं। तो इस प्रकार से ये Neera Desai का कथन है। अगर कभी इस तरीके से रिलेटेड कोई भी कथन आया तो ये आप लोग समझ लीजिएगा कि ये Neera Desai का कथन है। Neera Desai की एक और बुक है वोमेन एंड भक्ति मूवमेंट। तो इन्होंने भक्ति मूवमेंट पे भी काम किया है। आप लोगों को जैसा कि मैंने बताया है कि इनका जो पीएचडी का जो थीसिस था, मैं अभी यहाँ पे क्लियर करती हूँ आप लोगों को, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, सॉरी एमए का जो थीसिस था ये आधुनिक भारत में महिलाएं जो कि भक्ति आंदोलन में महिलाओं के विश्लेषण पे आधारित था। तो आप लोगों को यहाँ पे क्लियर हो जाएगा कि जब एमए का थीसिस ये लिख रही थी तो उसका इन्होंने एक बुक भी लिखा है वोमेन एंड भक्ति मूवमेंट। यहाँ पे कुछ और भी पुस्तकें हैं, आप लोग अब यहाँ पे देखेंगे कि इन्होंने महिलाओं के बारे में किस तरीके से टर्म्स बहुत कंफ्यूजिंग लगेंगे, बट आप लोग याद रखिएगा Neera Desai की status of women in India 25 years of independence. तो स्वतंत्रता के जो सॉरी ट्वेंटी फाइव ईयर्स यानी पच्चीस साल जो हैं वो आखिर में महिलाओं की क्या स्थिति रही है भारत में, इस पे भी इन्होंने बुक लिखी है। आप लोग ऐसे भी सोच के अगर जस्ट याद करेंगे तो ईजिली याद हो जाएगा कि अच्छा स्वतंत्रता उन्नीस सौ सैंतालीस में मिली थी, उसके बाद से पच्चीस सालों में भारत में महिलाओं की क्या स्थिति रही, इस पे Neera Desai ने काम किया है। तो पता चल जाएगा कि हाँ ये बुक जो है ये Neera Desai से संबंधित है। इंडियन वोमेन एंड मीडिया पे भी इन्होंने बुक लिखी है, वोमेन इन मॉडर्न इंडिया। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि मॉडर्न इंडिया पे भी वोमेन इन मॉडर्न इंडिया, आखिर मॉडर्न इंडिया में महिलाएं कैसी हैं उन पे बुक लिखा गया है। Neera Desai की बुक है a women university goes to rural areas. तो आप लोग यहाँ पे को रिलेट अभी कर सकते हैं कि ग्रामीण जो क्षेत्र हैं उस पे भी इन्होंने काम किया है। तो a women's university goes to rural area, ये बुक Neera Desai की नाइनटीन सेवेंटी नाइन की है। Neera Desai ने उन्नीस सौ बयासी में ब्रेकिंग द एकेडमिक आइसोलेशन ये करके बुक लिखा है इन्होंने। और उन्नीस सौ बयासी में ही इन्होंने the universities goes to village का, आ, आप लोग यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होइएगा, a women's universities goes to rural areas करके बुक है, लेकिन यहाँ पे जो है यूनिवर्सिटी गोज टू विलेजेस ये जो बुक है आप लोग देखेंगे मैक्सिमम जो है यहाँ पे डिटेल में दिया है कि द रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम के अंतर्गत ये जो क्या बोलेंगे प्रकाशन हुआ था, तो इसको एक बुक के रूप में देखते हैं। ये research centre for women's study और S N D T women's university के द्वारा जो भी इनके प्रकाशित पेपर्स रहे हैं उन्हीं का एक कलेक्शन मान सक सॉरी मान सकते हैं। Neera Desai की एक और बुक है emergence and development of women's organisation in India. Neera Desai की एक और बुक है breaking the ivory tower outlook. ये बुक थोड़ी डिफरेंट है, आप लोग ज़रूर याद रखिएगा। वोमेन एंड लॉ, तो वोमेन एंड लॉ ये भी एक बुक इन्होंने लिखी है। इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल वीकली में इनकी जो छपती थी जो भी मटेरियल्स उस पे कंटेंट पे, तो उस पे ये बुक है women and law. Curriculum formation for women in development, ये Neera Desai की एक बुक है। Evalu evaluation of implementation of government programmes for the poor women in South Gujarat, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि साउथ गुजरात के लिए भी इन्होंने काम किया है। हालांकि गुजरात से खुद संबंधित रही हैं, लेकिन आखिर में ये बुक किससे संबंधित है, तो paper presented for commission on self employed women, government of India, research centre for women's studies और S N D T women's university Mumbai से कलेक्टेड है। एक बुक है the making of feminist, I think इसके बारे में हम लोग पहले चर्चा कर चुके हैं।
Neera Desai की एक और बुक है फेमिनिज्म एज एक्सपीरियंस, ये ज़रूर आप लोग याद रखिएगा कि Narivad पे इन्होंने काफ़ी कुछ अपने विचार प्रस्तुत किए हैं। फ्रॉम एकोमोडेशन टू आर्टिकुलेशन, ये ज़रूर आप लोग याद रखिएगा, ये बुक भी बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। ये बुक किस पे आधारित है, तो वो वुमेन्स मूवमेंट इन इंडिया, तो महिलाओं का आखिर में कौन-कौन से मूवमेंट हुए हैं भारत में, उस पे ये डिपेंडेंट बुक है, उससे रिलेटेड है कि फ्रॉम एकोमोडेशन टू आर्टिकुलेशन। परीक्षा में ऐसे पूछ देगा कि जो Neera Desai की पुस्तक फ्रॉम एकोमोडेशन टू आर्टिकुलेशन है यह किससे संबंधित है या इसमें किस विषय की चर्चा की गई है। तो यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल रहा है कि वोमेन्स मूवमेंट इन इंडिया पे ये आधारित है। Neera Desai और भी पटेल, तो इनकी बुक है critical review of researches women's study, ये भी एक बुक है जो कि Neera Desai और भी पटेल के द्वारा लिखी गई है, तो ये आप लोग याद रखिएगा। यहाँ पे मैं बहुत ट्राई की कि इनकी कुछ पुस्तकें हमें कवर पेज जो है वो मिल जाए, लेकिन बहुत ज़्यादा तो नहीं मिली। जो मुझे मिली उसको मैंने यहाँ पे मेंशन किया है, और एटलीस्ट इतना तो आप लोग अपने माइंड में ज़रूर रखिएगा, क्योंकि जब हम इमेजेस देखते हैं तो हमारे माइंड में एक आ, बन जाती है कि इमेज बन जाती है कि हाँ ये बुक देखा हुआ है और किससे संबंधित है। जैसे कि a decade of women's movement in India, ये Neera Desai के द्वारा लिखी गई है। सोशल चेंज इन गुजरात, ये भी उनकी बुक है। Women in Indian society, already इसमें से कुछ बुक के बारे में हम लोग पीछे डिस्कस कर चुके हैं। <coughs> Sorry, women and society in India, women in modern India अभी हम लोगों ने डिस्कस किया था। और इंडियन वोमेन करके इनकी बुक है, change and challenge in the international decades 1975 से 1985। आप लोगों को पता है कि ये महिला वर्ष के रूप में मनाया गया था 1975 से लेके और 1985 तक। तो ये जो है ये महिला डे महिला दशक के रूप में मनाया गया था। एक मिनट, 1985 तक तो ये महिला दशक के रूप में मनाया गया था। वहीं पे अगर महिला दिवस महिला वर्ष की बात करें तो ये 1975 हो जाता है कि ये माना जाता है कि 1975 जो था वो महिलाओं का वर्ष था।
तो उम्मीद है दोस्तों कि Neera Desai से संबंधित जो भी फैक्ट्स थे वो आप लोगों तक मैं पूरा ट्राई की हूँ कि जितने भी मेरे पास सोर्सेज थे, चाहे वो ऑनलाइन थे चाहे मेरे पास बुक्स थी, तो उनसे संबंधित इससे ज़्यादा मुझे नहीं लगता है कि चाहे वो कोई भी एग्ज़ाम है, चाहे वो हायर का एग्ज़ाम है, चाहे पीजीटी का हो, चाहे नेट का हो, उसमें कहीं इससे बाहर पूछा जाएगा, क्योंकि कुछ ऐसे भी कंटेंट हैं जो कि मैंने दूसरी जगह से भी ढूंढ ढूंढ के और इसमें मेंशन किया है। तो उम्मीद है कि आप लोगों को काफ़ी हेल्पफुल होगा ये लेक्चर। और ये और भी महिलाएं जो हैं विचारक, उनसे संबंधित हम लोग लेक्चर देखेंगे, जैसे कि शर्मिला रेगे हैं या फिर वीणा अग्रवाल हैं, वंदना शिवा हैं और और भी अन्य विचारक हैं, तो इनके बारे में भी हम लोग एक एक करके और चर्चा करेंगे, जिससे कि आप लोगों का जो आ, चाहे वो नेट का अगर देखा जाए तो मोस्टली जो फोकस होता है वो नेट के सिलेबस में होता है, लेकिन हम ऐसा नहीं कर सकते हैं। पीजीटी की भी जो सिलेबस है उसमें अगर हम देखें कि आ, समाज में महिलाओं की स्थिति क्या है, तो उस पर किन किन विचारकों ने काम किया है वो भी अंडरस्टूड है, उसमें आ जाता है। तो अगर आप लोगों को मेरा लेक्चर पसंद आता है, मेरा पढ़ाने का तरीका पसंद आता है, तो आप लोग लाइक किया करिए, कमेंट करके बताया करिए, अपने दोस्तों में शेयर किया करिए। धन्यवाद।